नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Educationsrudypoint पर। आप जानते ही हैं कि आपकी परीक्षा से संबंधित महत्वपूर्ण सीरीज चल रही है। ये प्रश्न आपके super TET, C TET, M P TET, H TET, C TET सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाले हैं। तो बिना टाइम गंवाए चलते हैं सीधे प्रश्नों की तरफ। मनुष्य का विषय चेतना है, किसका मत है? Option number A William James, option number B Plato, option number C अरस्तु और ऑप्शन नंबर डी मैकडूगल। क्या लगता है आप सभी को? मुझे पता है, हो सकता है आप सबको जरूर पता होगा इसका आंसर। तो आधुनिक मनोविज्ञान के जो जनक थे वही होंगे इसके आंसर। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, विलियम जेम्स इसका सही उत्तर है। मनोविज्ञान का विषय चेतना था, ये कहा था विलियम जेम्स ने। चलेंगे अगले प्रश्न की तरफ। साइकी और लोगस शब्द किससे बने हैं? आप सबको पता है कि साइकी और लोगस ये किससे बना है? ये यूनानी भाषा का शब्द है, फ्रांसीसी भाषा का शब्द है या पुर्तगाली भाषा का शब्द है? तो ये भाषा यूनानी भाषा का शब्द है, ये साइकी और लोगस। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। जी हाँ, बिल्कुल इसका ऑप्शन नंबर ए क्या होगा? सही होगा। चलेंगे हम अगले प्रश्नों की तरफ। शिक्षा मनोविज्ञान नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया? आपको पता है, अगर ये कहा जाए कि शिक्षा मनोविज्ञान के जनक कौन थे तो थॉर्नडाइक थे। आधुनिक मनोविज्ञान के जनक कौन हैं? विलियम जेम्स हैं। और संरचनात्मक मनोविज्ञान के जनक कौन हैं? विलियम वुंट हैं। आपको ये सारी बातें आपके ध्यान में हर टाइम होना चाहिए। जी हाँ, शिक्षा मनोविज्ञान नामक पुस्तक लिखा था, किसने लिखा था? थॉर्नडाइक ने लिखा था। चलेंगे अगले प्रश्नों की तरफ। मनोविज्ञान का जन्म किससे हुआ? भूगोल से हुआ, संस्कृत से हुआ, नीति शास्त्र से हुआ या फिर दर्शन से हुआ? तो मनोविज्ञान का जन्म किससे हुआ? आप सभी को पता है मनोविज्ञान का जन्म हुआ था दर्शन से। तो इसका ऑप्शन नंबर डी क्या होगा? सही हो जाएगा। जी हाँ, बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी क्या होगा? इसका सही होगा। चलेंगे अगले प्रश्नों की तरफ। आधुनिक शिक्षा मनोविज्ञान के जनक कौन है? हम पहले ही बता चुके हैं आपको कि विलियम जेम्स को आधुनिक मनोविज्ञान का जनक कहा जाता है। मनोविज्ञान का अगर आपसे प्रश्न पूछे कि मनोविज्ञान का जनक कौन है तो आप कहेंगे विलियम जेम्स। अगर आपसे पूछा जाए आधुनिक मनोविज्ञान के जनक कौन है तो विलियम जेम्स। अगर आपसे कहा जाए शिक्षा मनोविज्ञान के जनक कौन है तो थॉर्नडाइक। अगर आपसे कहा जाए संरचनात्मक मनोविज्ञान के जनक तो विलियम वुंट, आप जानते ही हो। चलेंगे, इस प्रश्न का उत्तर आप जान ही चुके हो, आधुनिक शिक्षा मनोविज्ञान के जनक कौन है? विलियम जेम्स हैं। चलेंगे अगले प्रश्नों की तरफ। शिक्षा वह है जो मुक्ति दिलाए, ये प्रश्न आ चुका है आपकी परीक्षाओं में। शिक्षा वही है जो मुक्ति दिलाए, किसने कहा? जी हाँ, फटाफट इसका आंसर आप करिए। क्या आपको लगता है?
आपको क्या लगता है भाई? मुझे लगता है इस प्रश्न का उत्तर आप सबको पता ही होगा। तो इसका आंसर है शंकराचार्य ने कहा था शिक्षा वह है जो मुक्ति दिलाए। जी हाँ, बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। उपनिषद का विषय क्या है? मैंने कहा कि वही प्रश्न मैं लूंगा जो शिक्षण कौशल, जीवन कौशल और बाल मनोविज्ञान सबको मिश्रित करे। उन सभी प्रश्नों की श्रृंखलाओं को शामिल करते हुए आपकी परीक्षा में ये प्रश्न बिल्कुल फंसने वाले हैं। तो कहीं मत जाइए, लगे रहिए वीडियो में। इसका उत्तर क्या होने वाला है आप सबको बता दें, इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी, उपनिषद का विषय रहा है दर्शन। चलेंगे क्वेश्चन नंबर आठ, दर्शन का क्या विषय है? उपनिषद का विषय अगर दर्शन है तो दर्शन का विषय क्या है? आत्मा, जीव, जगत या सभी? जी हाँ, बिल्कुल सही बात है, दर्शन का विषय ये तीनों रहे हैं, आत्मा भी रही है, जीव भी रहा है और जगत भी रहा है। तो इसका ऑप्शन नंबर डी क्या होगा? बिल्कुल सही हो जाएगा। जी बिल्कुल, इसका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मस्तिष्क का निवास करता है, किसने कहा? इस प्रश्न का उत्तर आपके लिए छोड़ देते हैं, आपके लिए छोड़ दें? चलिए इसका उत्तर हम करवा ही देते हैं। स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मस्तिष्क निवास करता है, इस प्रश्न का उत्तर आप सभी हमें कमेंट सेक्शन में देंगे। पिछले वीडियो में मैंने पूछा था एक प्रश्न, उसका उत्तर आप सभी ने किया और इस प्रश्न में स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क निवास करता है, बहुत ही आसान जवाब है। इसका उत्तर आप सभी खुद करेंगे। इसका उत्तर आप सभी कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। दसवां क्वेश्चन, मनोविज्ञान आचरण व व्यवहार का यथार्थ विज्ञान है। तो इसका सीधा सा उत्तर हो जाएगा मैकडूगल ने कहा था आचरण व व्यवहार की जब भी बात आएगी, आचरण व्यवहार तो छोड़ दो, लेकिन जब भी आचरण की बात आएगी तो वो ऑप्शन चला जाएगा मैकडूगल के साथ। जी हाँ बिल्कुल, इसका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। चलेंगे अगले प्रश्नों की तरफ। अगला प्रश्न क्या कहता है, मनोविज्ञान में व्यवहार का अध्ययन किया जाता है, यह किसने कहा था? विलियम जेम्स ने कहा, अरस्तु ने कहा, प्लेटो ने कहा या फिर वाटसन ने कहा? किसने कहा इस चीज को? जी हाँ, इसका सही उत्तर क्या होगा? एक वैज्ञानिक थे वाटसन, जिन्होंने क्या कहा था? उन्होंने कहा तुम मुझे नवजात शिशु दो, मैं उसे चोर, डॉक्टर, वकील कुछ भी बना सकता हूँ। जी हाँ, व्यवहारवाद के जनक वही थे, वाटसन सही उत्तर हो जाएगा। वाटसन के बारे में आपको और बताएं तो यसोवार एक आपने नाम सुना होगा, सिद्धांत सुना होगा, उसके प्रतिपादक और जनक के रूप में वाटसन को कहा जाता है। चलेंगे अगले प्रश्न की तरफ। एमिल किसकी रचना थी? जी हाँ, सबको पता होगा इस प्रश्न का उत्तर। एमिल रचना थी किसकी? रूसो की, अरस्तु की, रॉस की या प्लेटो की? तो इसका सही उत्तर क्या होगा?
सभी को पता है रूसो की थी। चलेंगे तीसरे क्वेश्चन पे, सॉरी थर्टीन नंबर क्वेश्चन पे आएंगे। रूसो के अनुसार रिपब्लिक का विषय क्या था? रूसो के अनुसार, जिस रूसो ने एमिल नामक पुस्तक की रचना की, उनके अनुसार रिपब्लिक का विषय क्या था? तो रिपब्लिक का विषय क्या था? ऑप्शन नंबर ए है अंग्रेजी, ऑप्शन नंबर बी है शिक्षा, ऑप्शन नंबर सी है न्याय तत्व और ऑप्शन नंबर डी है नीति शास्त्र। क्या होगा इसका सही उत्तर? आप सभी को पता होगा, नहीं पता है तो हम आपको जरूर बता देते हैं। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी शिक्षा। रूसो के अनुसार रिपब्लिक का विषय था शिक्षा। चलेंगे अगले क्वेश्चन पर। रिपब्लिक किसकी रचना थी? जी हाँ, सभी को उत्तर करना है इसका। रिपब्लिक किसकी रचना थी? क्या ये रचना अरस्तु की थी? क्या ये रचना प्लेटो की थी? क्या ये रचना रूसो की थी? या इनमें से कोई नहीं? फटाफट दिमाग में आप कैलकुलेट करें कि रिपब्लिक किसकी रचना थी। जी हाँ, रिपब्लिक रचना किसकी थी? सोचिए और विचार करके बताइए कि रिपब्लिक किसकी रचना थी। रिपब्लिक रचना रही है प्लेटो की। आई थिंक आप सभी को पता होगा ही जरूर इसका इसका उत्तर। तो रिपब्लिक उत्तर रहा है प्लेटो का। रिपब्लिक का सही आंसर होगा प्लेटो। चलेंगे अगले प्रश्न की तरफ। शिक्षा मनोविज्ञान पुस्तक कब प्रकाशित हुई? तो शिक्षा मनोविज्ञान नामक पुस्तक ऑप्शन नंबर ए कहता है 1913, दूसरा कहता है 1926, तीसरा कहता है 1923 और चौथा कहता है 1928। जी हाँ, इसका सही उत्तर होगा 1913। जी हाँ, इसका सही उत्तर हो जाएगा 1913। शिक्षा मनोविज्ञान नामक पुस्तक 1913 में आया। आई होप आप सभी ने भी जो वीडियो को एंजॉय किया होगा और आप सभी जितने लोगों ने वीडियो को देखा है सभी लोग वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, सब्सक्राइब कर दें। आप सभी का सपोर्ट ही हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, मोटिवेशन है आप सभी का। तो सारे लोग जो है वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलेंगे एक अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपसे हम बाद में बात करेंगे।